न नदी है न झील, फिर Saudi Arab आखिर कहाँ से लाता है पीने लायक पानी? Saudi Arab, जहाँ की धरती रेतीली है और जलवायु उष्णकटिबंधीय मरुस्थल। यहाँ तेल तो भारी मात्रा में है, जिसकी वजह से यह देश अमीर भी बना है, लेकिन यहाँ पानी की भारी कमी है, या यूँ कहें कि इस देश में पीने लायक पानी है ही नहीं। यहाँ एक भी नदी नहीं है, न झील। पानी का कुआं है पर उसमें पानी नहीं है। यहाँ सोना तो है लेकिन पानी नहीं। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर Saudi Arab पीने के लिए पानी कहाँ से लाता है? तो चलिए इसके पीछे की हैरान कर देने वाली सच्चाई के बारे में जानते हैं। Saudi Arab के पास अब भूमिगत जल बहुत ही थोड़ा बचा है और वो भी बहुत नीचे है, लेकिन कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में वो भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक पहले यहाँ पानी के बहुत सारे कुएं थे जिनका इस्तेमाल हजारों सालों से होता आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई भूमिगत जल का दोहन भी बढ़ता गया। इसका नतीजा ये हुआ कि धीरे धीरे कुओं की गहराई बढ़ती गई और कुछ ही सालों में कुएं की पूरी तरह सूख गए। सबसे ज़रूरी बात, यहाँ बारिश तो हर साल में एक या दो दिन ही होती है और वो भी तूफान के साथ। ऐसे में उस पानी को संचित करना संभव नहीं है और ना ही उससे भूमिगत जल के दोहन की भरपाई ही हो पाती है। असल में यहाँ समुंदर के पानी को पीने लायक बनाया जाता है। वैसे तो समुंदर के पानी में नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए डिसैलिनेशन यानी विलवणीकरण के द्वारा समुद्र के पानी से नमक को अलग किया जाता है और तब जाकर यह पीने लायक बनता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक Saudi Arab तेल से हुई बेशुमार कमाई का एक हिस्सा तो समुद्र के पानी को पीने लायक बनाने में ही खर्च कर देता है। 2009 के एक आंकड़े के मुताबिक उस समय एक क्यूबिक मीटर पानी से नमक अलग करने में दो पॉइंट सत्तावन सऊदी रियाल यानी करीब पचास रुपये खर्च होते थे। इसके अलावा ट्रांसपोर्टिंग का खर्च भी एक पॉइंट बारह रियाल यानी बीस रुपये से ज़्यादा प्रति क्यूबिक मीटर लग जाता था। अब तो यह खर्च बढ़ भी गया होगा, लेकिन यह पानी की मांग हर साल बढ़ती जा रही है। साल 2011 में Saudi Arab के तत्कालीन पानी और बिजली मंत्री ने कहा कि देश में पानी की मांग हर साल सात फीसदी की दर से बढ़ रही है। ऐसे में आप सोच सकते हैं कि यहाँ पानी की समस्या कितनी विकराल होगी। तो ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।